हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एएमयू स्कूल एंट्रेंस एग्जाम 2024 का एप्लीकेशन फॉर्म कब आएगा और नाइन्थ एंट्रेंस, सिक्स एंट्रेंस और फर्स्ट एंट्रेंस 2024 में इनके एंट्रेंस एग्जाम कब होंगे और एप्लीकेशन फॉर्म की बात कर लेंगे। उसके बाद मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि एंट्रेंस एग्जाम कब हो सकता है 2024 में। उसके बाद आपका नाइन्थ एंट्रेंस का सिलेबस क्या है, सिक्स एंट्रेंस का सिलेबस क्या है, फर्स्ट एंट्रेंस का सिलेबस क्या है और आपकी एज लिमिट क्राइटेरिया क्या है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है कि आप कैसे एलिजिबल होंगे इस एंट्रेंस एग्जाम के लिए और आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, सिलेबस क्या है और कट ऑफ कितना जाता है, सीट्स कितनी है एएमयू स्कूल में, इसके बारे में बात करेंगे। तो जितने भी लोग चैनल पे नए हैं वो लोग क्या करें कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को भी लाइक कर लें। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें कि एप्लीकेशन फॉर्म की कि 2024 में एप्लीकेशन फॉर्म कब आने वाला है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि 2024 में एप्लीकेशन फॉर्म स्कूल एंट्रेंस के लिए यानी कि नाइन्थ एंट्रेंस, सिक्स एंट्रेंस और फर्स्ट एंट्रेंस के लिए दिसंबर मिड से लेकर के जनवरी के फर्स्ट वीक तक एप्लीकेशन फॉर्म आ सकता है। एप्लीकेशन फॉर्म आने के बाद आपको एक महीने का टाइम मिल जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का। आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लेंगे। अगर हम बात करें कि एंट्रेंस एग्जाम कब होने के चांस है 2024 में, तो आप ये मान सकते हैं कि आपका जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है वो आपका एंट्रेंस एग्जाम 10 मार्च से 25 मार्च के बीच में होने वाला है। आपका सबसे पहले एंट्रेंस एग्जाम फर्स्ट एंट्रेंस होता है और सिक्स एंट्रेंस, फर्स्ट एंट्रेंस और सिक्स एंट्रेंस एक ही दिन होता है और उसके एक हफ्ते बाद एग्जैक्टली एक वीक बाद आपका नाइन्थ एंट्रेंस का एग्जाम होता है। अगर हम बात करें कि 2024 में एप्लीकेशन फॉर्म, 2023 में एप्लीकेशन फॉर्म कब आया था, तो 2023 में एप्लीकेशन फॉर्म आपका आ गया था जनवरी के फर्स्ट वीक में और आपके एंट्रेंस एग्जाम जो हुए थे 2023 में वो 12 मार्च को हुआ था फर्स्ट और सिक्स एंट्रेंस का, और उसके बाद नाइन्थ एंट्रेंस की अगर हम बात करें तो 19 मार्च को हुआ था। लेकिन अगर हम बात करें कि 2022 में कब हुआ था, तो 2022 में कोविड के, कोविड का सिचुएशन थोड़ा सा सही हुआ था, लेकिन कोविड, कोविड की वजह से सेशन लेट हो गया था, इस वजह से 2022 का एंट्रेंस एग्जाम डिले हो गया था और लेट हुआ था। तो जून के मंथ में जाकर के फर्स्ट एंट्रेंस, सिक्स एंट्रेंस और नाइन्थ एंट्रेंस का एग्जाम हुआ था। तो हम 2022 से नहीं कंपेयर करने वाले हैं, 2023 से कंपेयर करने वाले हैं और 2020 के पहले कंपेयर करने वाले हैं। तो 2020 के पहले भी जो एंट्रेंस एग्जाम होते थे वो आपके मार्च में होते थे और 10 मार्च से 25 मार्च के बीच में एंट्रेंस एग्जाम होते थे। एप्लीकेशन फॉर्म दिसंबर लास्ट में या फिर जनवरी के फर्स्ट वीक में आ जाते थे। तो इसी बा, इस बार भी ऐसे ही होने वाला है। अब अगर हम बात करें फर्स्ट एंट्रेंस के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट क्या है और कितने स्कूल्स हैं, स्कूल्स में सीट्स कितनी है, सिलेबस क्या है और कट ऑफ कितना जाता है और इंटरव्यू के लिए आपको कितने मार्क्स लाने होंगे, इन सब के बारे में आप वन बाई वन बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इंग्लिश मीडियम बॉयज के लिए फर्स्ट एंट्रेंस की अगर हम बात करें तो एसटीएस स्कूल है 35 सीट है और इंग्लिश मीडियम में एएमयू एबीके स्कूल है 35 सीट है, अब्दुल्ला स्कूल है यहाँ पे 70 सीट्स है, आरएमपीएस एएमयू सिटी स्कूल है यहाँ पे आपको 45 सीट है उर्दू मीडियम का। इसी तरीके से गर्ल्स में अगर हम बात करें एएमयू गर्ल्स स्कूल 35 सीट है, एएमयू एबीके हाई स्कूल 35 सीट है, अब्दुल्ला स्कूल 70 सीट है। यहाँ पे स्टार बना हुआ है, स्टार का मतलब यहाँ पे नीचे कहीं ना कहीं पे दिया हुआ होगा, ठीक है, वो मैं आपको अभी बता दूंगा। और अगर उर्दू मीडियम की बात करें तो एएमयू गर्ल्स स्कूल 40 सीट है और AMU city girls high school 90 seat है। तो ये तो ये तो बात हो गई सीट्स की कि कितनी सीट है फर्स्ट एंट्रेंस में।
Age limit की अगर हम बात करें तो पाँच से सात साल के बीच में आपका एज होना चाहिए अगर आप फर्स्ट एंट्रेंस के लिए अप्लाई कर रहे हैं इकतीस मार्च 2024 को, क्योंकि मैं 2024 की बात कर रहा हूँ और ये जो गाइड है ये 2023 का है। 2024 का गाइड जैसे ही आएगा आपको फौरन उसके बारे में भी अपडेट किया जाएगा। ओके, उसके बाद अगर हम बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट आपका 85 मार्क्स का होगा और रिटन टेस्ट में क्या क्या आने वाला है इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरली लिखा हुआ, the written test shall shall comprise uh, 25 subjective slash objective type question on English, arithmetic, Urdu and GK। यानी कि टोटल ये आपके चार सब्जेक्ट्स आने वाले हैं टेस्ट में, क्लास फर्स्ट के एंट्रेंस में English, arithmetic, Urdu and GK। और आपको मैंने ये बता दिया कि एप्लीकेशन फॉर्म कब आएगा और एप्लीकेशन फॉर्म इस बार जो आने वाला है वो दिसंबर मिड से लेकर के जनवरी के फर्स्ट वीक तक आपका एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। और उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम की अगर हम बात करें तो 10 मार्च से 15 मार्च के बीच में आपका एंट्रेंस एग्जाम होगा। उसके बाद अगर हम बात करें सिक्स्थ एंट्रेंस की, तो सिक्स्थ एंट्रेंस में आप यहाँ पे देख सकते हैं सीट्स कितनी है। इंग्लिश मीडियम में अगर हम बात करें बॉयज कैटेगरी में तो एस टी एस स्कूल में फोर्टी सीट है, R M P S A M U city school में फोर्टी सीट्स है और R M P S A M U city school ये उर्दू मीडियम है, यहाँ पे फोर्टी सीट्स है। गर्ल्स कैटेगरी में अगर हम बात करें तो गर्ल्स कैटेगरी में आप यहाँ पे देख सकते हैं A M U girls school forty seats है और उर्दू मीडियम में फोर्टी फाइव सीट्स है। तो अगर हम बात करें कि आपका Age Limit क्या है, Age Limit के अगर हम बात करें सिक्स एंट्रेंस के लिए तो आपकी जो एज है वो दस से बारह साल के बीच में होनी चाहिए। अगर दस से दस से कम है तब भी आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं और बारह से ज़्यादा है तब भी आप अप्लाई नहीं कर सकते। और ये जो आपकी एज देखी जाएगी वो इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस को देखा जाएगा, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो पचासी मार्क्स का आपका टेस्ट होगा। इस टेस्ट में पचासी मार्क्स के टेस्ट में तीस मार्क्स का मैथमेटिक्स आएगा, तीस मार्क्स की साइंस आएगी और पच्चीस मार्क्स का आपका इंग्लिश, हिंदी, उर्दू ये आपका आएंगे, यानी कि जो लैंग्वेज होता है वो 25 मार्क्स का आएगा। ये टोटल 85 मार्क्स का आपका टेस्ट होता है क्लास सिक्स एंट्रेंस का। और अगर हम बात करें कट ऑफ की, तो कट ऑफ आप ये मान सकते हैं कि अगर आपके मार्क्स 85, 85 में अगर 75 प्लस आ रहे हैं तो आपके पूरे चांस है कि इंटरव्यू के लिए नाम आ जाएगा। इवन 70 प्लस पे भी चांस है आने का, लेकिन 75 प्लस पे ज़्यादा आने का चांस रहेगा अगर आप 75 प्लस ले आते हैं तो। और आपको मैंने तो ये बता दिया था कि फॉर्म कब आएगा और एंट्रेंस एग्जाम कब होंगे। इसी तरीके से नाइन्थ एंट्रेंस की अगर हम बात करें तो नाइन्थ एंट्रेंस में सीट्स की अगर हम बात करें तो टोटल आपको यहाँ पे दो सौ सत्तर सीट मिल जाएगा, नौ त्रिक सत्ताईस, दो सौ सत्तर सीट है। और इसी तरीके से गर्ल्स कैटेगरी में वन एट्टी सीट्स है। Age Limit की अगर हम बात करें नाइन्थ एंट्रेंस के लिए तो आपकी जो एज है वो तेरह से पंद्रह साल के बीच में होनी चाहिए इकतीस मार्च दो हज़ार दो हज़ार चौबीस को। अगर हम बात करें कि आपका सिलेबस क्या है, टेस्ट कितने मार्क्स का होता है, तो 85 मार्क्स का टेस्ट होता है और इसमें आपका जो मैथमेटिक्स है वो थर्टी थर्टी मार्क्स आती है, तीस मार्क्स की मैथमेटिक्स आती है क्लास एट की, और एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, और साइंस भी आपकी थर्टी मार्क्स की आती है, सिक्सटी हो गए, और ट्वेंटी फाइव मार्क्स आपके लैंग्वेज आते हैं। अब अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं it's सेक्शन फर्स्ट जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं 25 marks comprising 25 objective type of question on language पे आएगा आपका 25 मार्क्स। उसका सेक्शन सेकंड आप देख सकते हैं, सेक्शन सेकंड आपका साइंस और मैथमेटिक्स होगा, इसमें आपके सिक्सटी, सिक्सटी मार्क्स आएंगे। तो टोटल आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इंटरव्यू इसके बाद होगा, इंटरव्यू आपका 15 नंबर का होगा और इंटरव्यू में आपके कम से कम आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 40% मार्क्स आपको लाने ही होंगे, यानी कि जो 15 नंबर का इंटरव्यू होता है इसमें आपको कम से कम 6 नंबर तो लाना ही होगा, तभी आप एलिजिबल हैं, अदरवाइज आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। ओके, तो ये बात हो गई नाइन्थ एंट्रेंस की और ये बात हो गई नाइन्थ एंट्रेंस की, ठीक है। अगर हम बात करें कि नाइन्थ एंट्रेंस के लिए कट ऑफ कितना जाता है, तो नाइन्थ एंट्रेंस के लिए अगर आपके मार्क्स सेवेंटी प्लस आ रहे हैं, यानी कि 70 प्लस अगर आपके मार्क्स आ रहे हैं, तो आप क्लियरली क्वालिफाई कर जाएंगे इंटरव्यू में, इंटरव्यू के लिए आपका नाम आ जाएगा। लेकिन अगर आपके मार्क्स 65 प्लस आ रहे हैं तब भी आने का चांस रहेगा, लेकिन यह है कि 65 प्लस पे आपका अगर इंटरव्यू में थोड़ा सा कम मार्क्स रहेंगे तो हो सकता है आप फिर क्वालिफाई ना कर पाए, फाइनल क्वालिफाई ना कर पाए। लेकिन अगर आपके मार्क्स 70 प्लस हैं और आपका इंटरव्यू भी थोड़ा ठीक ठाक हो जाता है तो आप क्या होगा कि फाइनली क्वालिफाई कर ले जाते हैं। क्योंकि होता क्या है कि जो भी टेस्ट होता है, टेस्ट में जैसे फॉर एग्जांपल 270 लोगों का सिलेक्शन करना है तो 270 का 2 टाइम्स जो है इंटरव्यू के लिए बुलाए जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, इंटरव्यू के बाद जो है इंटरव्यू के इंटरव्यू में 50% लोग बाहर हो जाते हैं और 50% लोग अंदर कर लिए जाते हैं। तो क्योंकि जितनी भी सीट्स है, फॉर एग्जाम्पल 270 सीट है तो दो सौ, 270 का दुगना बुलाया जाएगा, यानी कि 270 का दुगना हो गया दो सौ, पाँच सौ चालीस, पाँच सौ चालीस लोग बुलाए जाएंगे और 540 में से 270 लोग बाहर हो जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ 270 लोगों को एडमिशन मिलेगा। तो ठीक है स्टूडेंट्स, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं कि आप अपने नाइन्थ एंट्रेंस और सिक्स्थ एंट्रेंस की तैयारी करना चाहते हैं, फर्स्ट एंट्रेंस की तो तैयारी हम लोग नहीं करवाते हैं, लेकिन नाइन्थ एंट्रेंस और सिक्स्थ एंट्रेंस की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं ऑफलाइन मोड में या फिर ऑनलाइन मोड में, तो आप क्या कर सकते हैं कि स्ट्रेटजी कोचिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर सकते हैं अलीगढ़ में, और आपको कॉन्टैक्ट करना है 9634775736 पे। इस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप कॉन्टैक्ट करके आप जो भी बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, ऑनलाइन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन बैच ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर अगर आप ऑफलाइन ज्वाइन बैच ज्वाइन करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा अगर आप ऑफलाइन ज्वाइन करते हैं। तो इसके लिए भी आपको कांटेक्ट करना है। जो कोचिंग इंस्टीट्यूट का एड्रेस है वो आपको बॉम्बे मर्सेंटाइल बैंक जोधपुर अलीगढ़, यानी कि अलीगढ़ में ही है, जोधपुर चौराहे से थोड़ा सा पास में ही है। और आपको क्या करना है कि आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं, मैंने आपको कांटेक्ट नंबर बता दिया। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा आपको फौरन इसी चैनल पे आपको अपडेट किया जाएगा। Okay, thank you.